तो कैसे हैं आप लोग मुझे उमीद है कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे माव माव एन जिनसी के एपिसोड नमबर 14 में आपका स्वागत है एपिसोड में आगे जाने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज मेरे चैनल को सस्क्राइब करें और मुझे सपोर्ट करें और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो हमेशा की तरह हमारा कमेंट का टार्गेट होता है 40 कमेंट और 1 के लाइक का यदि आप ये करवा देते हैं तो मुझे लगता है कि आपको ये एनिमेशन बहुत ही ज़्यादा पसंद आया है तो इसका अगला एपिसोड मैं आपके लिए और भी जल्दी लेकर आऊंगा चलिए अब ज़्यादा देर ना करते हुए इस एपिसोड को हम लोग स्टार्ट करते हैं एपिसोड के स्टार्टिंग में हमें जो यहाँ पर प्रिंसेस दिखाई जा रही है उसका नाम लाव लेन होता है वो यहाँ पर आ रही होती है महल के अंदर वो चेहरे से तो बहुत ही उदास लग रही होती है और साथ में वो जो है यहाँ पर अपने महल को देखती है और उसके साथ बहुत सारी नोकरानिया चल रही होती है जब वो महल के अंदर पहुंचती है तो अपना ताज जो है कुछ इस तरह से उतार कर रखती है कि जैसे लगता है कि वो जो है बहुत ही ज़्यादा दुखी हो और फिर वो जाकर यहाँ पर अपने टेबल पर बैठ जाती है चेहर पर बैठने के बाद भी ऐसा लगता है कि वो बहुत ही ज़्यादा उदास है अगले सीन में हम देखते हैं कि यहाँ पर जो गावकू होती है वो लेटर लिख रही होती है मामाओ को वो कहती है कि मामाओ यहाँ यहाँ पर आ चुकी है और मुझे वहाँ पर उसको बहुत ही जादा सप्राइस देना है इसलिए मैं ये लेटर उसके लिए लिख रही हूँ दुसरी तरफ हम लोग देखते हैं कि मामौजर होती है यहाँ पर बैठ कर गार्डन के अंदर गार्डनिंग कर रही होती है वो पौधों को उगा रही होती है जिन से दوाया बनती है ऐसा वो इसलिए करती है क्योंकि आपको तो पता ही है उसको दवायां बहुत ही ज़्यादा पसंद है और वो जो है यही काम करना पसंद करती है तब ही हम देखते हैं कि उसकी मेड यहाँ पर आ जाती है और कहती है मैंने तुमें क्लीनिंग करने के लिए कहा था तुम यहाँ पर क्या कर रही हो तो वो कहती है अभी जाती हूं वो बोलती है कि ज्यादा गार्णिंग में ध्यान मत दिया करो तभी हम देखते हैं कि सीन चेंज होता है और अगले सीन में हम लोग देखते हैं कि यहां पर गाउसू और जिंसी दोनों बैठ कर कुछ सोच रहे होते हैं यहां पर जिनसी बताता है कि तुम्हें पता है यहाँ पर न्यू कॉंसर्ट होने वाला है जो यहाँ पर पहले आद वो चली गई थी रानी उसकी जगा कोई और रानी यहाँ पर आएगी जो स्टार्टिंग में हमने जिस लड़की को देखा था लाउ लेन को वो ही यहाँ पर रिप पर प्राइज बोल रहा हूं यह देख सकती हो तुम यहाँ पर गयू कुगा लेटर है और साथ में ली हाउ का भी लेटर आया हुआ है तुम्हें बुलाने के लिए फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर मामा जो होती है वो कहती है अच्छा तो ठीक है फिर अगले सीन में हम दे इतना लिखों मुझे समझ में नहीं आ रहा है तब ही हम देखते हैं यहाँ पर जिनसी आ जाता है और कहता है कि तुम पढ़ाने के लिए कौन सा मेट्रियल लेकर जा रही हो मामा कहती है वो सिक्रेट है मैं तुम्हें नहीं बता सकती हूँ फिर हम देखते हैं कि उसकी और वो उसे मना कर देती है तो वहाँ पर वो सुचती है कि जब तक ये सर्वेंट इसके पास होगी मेरे पैसे नहीं बढ़ सकते हैं अब अगले सीन में हम लोग देखते हैं कि यहाँ पर जिनसी दुबारा से देखने की कोशिस करता है कि वो पढ़ाने के लिए कौन सा मेट मेटरियल लेकर जा रही होती है मामाओ उसके उपर घुसा हो जाती है वो कहती है कि नहीं तुम यहाँ पर देख नहीं सकते हो जिनसी यहाँ पर कहता है कि ठीक है ठीक है जैसा तुम कहो मैं नहीं देखूंगा यहाँ पर वो खुद से ही मेटरियल को ले जा रही होती है गा क्योंकि जिन्सी जो है दिखने में बहुत ही जादा सुन्दर है इसलिए उसे देखने के लिए यहां पर इतनी लड़कियां आ जाती है यहां पर जिन्सी कहता है कि अब तुम सब का काम हो चुका है तुम अपने अपने घर जा सकती हो और सभी लड़कियां बहुत ही जादा खुष हो जाती है और यहां से चली जाती है अगले सीन में हम देखते हैं कि वो लोग रानी के घर में आ जाते हैं और यहां पर भी जिनसी ट्राई करता है कि उसके अंदर किस तरह की बुक है वो पढ़ने का, बट यहां पर दुबारा मामा वीच में आ जाती है और कहती है कि नहीं तुम जो हो यहाँ पर नहीं रह सकते हो यहाँ से निकलो यहाँ पर सिर्फ लड़किया जो है वही रह सकती है और वो जो है यहाँ पर उसे धक्का मार कर बाहर निकाल देती है गाउसू यहाँ पर बहुत ही जादा और उच्छी एहान पर यहां पर लिसु को देखता है कि यहां पर लेड़ी लिहाऊ को वह बहुती ज़दा अचा अच्छी लग रही हो देखकर कि लिहाओगी मेड जों है मामाओं को देखकर उसे समझ में नहीं आता कि वह क्यों गव्रा रही है फिर यहाँ पर वो देखती है लु लेनको जो यहाँ पर नईरानी बनने वाली है जो यहाँ पर आदुओ की जगह पर आई है वो कहती है कि ये नोट से आई है बट इसके चेहरे को देखकर मैं अभी कुछ बता नहीं सकती हूँ कि ये क्या सोच रही है बट कोई नहीं अगर ये आई है तो इसे जो है positive ही रहना चाहिए negative नहीं रहना चाहिए और यहाँ पर वो अपना lecture start करती है अपने नाम बताते हुए वो कहती है कि मैंने आप सभी को material दिया है आप जो है अब हम यहाँ पढ़ना start कर सकते हैं और सभी जो यहाँ पर होती है पढ़ना start कर देती है मामा और इन सभी को पढ़ाने लग जाती है किस त Bennett क के बारे में पढ़ाती है वो तो हमएं भी नहीं पता है यहाँ पर गाव को बहुत ही ज़्यादा खुश होती है और यहाँ पर उसकी मेड पढ़ रही होती है लिहाओ की वो बहुत ही ज़्यादा घबरा रही होती है यहाँ पर लिसु जो होती है वो उसको पढ़ कर उसको चक्कर आ रहे होते हैं और यहाँ पर हम देखते हैं लाव लेन जो होती है उसकी मेट भी पढ़ रही होती है बट वो घबरा रही होती है बट यह क्या पढ़ा रही है यह तो हमें पता नहीं चला है बट इसे जानना चाहता है आप भी और यहाँ पर जो हमारा जिंसी है वो भी जानना चाहता है कि य क्या पढ़ा रही है इसलिए वो कान लगा कर सुनता है तब ही यहां मामो आ जाती है वो कहती है कि तुम क्या सुन रहे हो तो यहां पर जिनसी कहता है कि मुझे लगता है कि तुमने कुछ जादा ही टाइम लिया कुछ जादा ही अच्छे से तुम पढ़ा रही थी तब ही वो देखते हैं कि यहाँ दो रानिया बहुत ही ज़्यादा खुस होती हैं गाईकू अलिया हूँ और बाकी की जो होती है उन्हें टेंशन हो रहा होता है हम देखते हैं मामा यहाँ पर लाव लेन को देखती है लाव लेन भी उसको देखती है और फिर अपना मुह साइड में कर ल तो यहां पर वो कहती है कि तुम्हें नहीं पता चलेगा और अभी मैं तुम्हें बताऊंगा नहीं तुम जा के बाद में पूछ सकते हो इन्हें पसंद आया या नहीं पसंद आया अब रात को देखते हैं कि वो सोने की कोशिस कर रही होती है तब यहां पर एक धमाका होता है दमाके को सुनकर यहाँ पर वो जग जाती है सोचती है कि मैं जाकर देखती हूँ बट वो सोचती है कि नहीं मैं जाओंगी तो मुझे कोई कुछ बोल देगा हम जो है दमाके वाली जगह पर आ जाते हैं जहाँ पर बहुत सारे सैनिक यहाँ देख रहे होते हैं कुछ नुकसान तो नहीं हुआ है और एक बंदा यहां स्मोकिंग पाइप को देख रहा होता है हम अगली सुबह देखते हैं कि यहां पर सोच रही होती है मामाओ कि वो किस तरह की आवाज थी जो पिछली रात को मेरे को सुनाई दी थी यहां पर वो देखती है जिनसी एंगा जलना होता है या फिर इन्हें जलाना होता है जलाने के लिए मिल्टरी अफिस के पास जाना पड़ता है फिर हम देखते हैं कि गाउस उसके पीछे आता है और वह उसे जैकिट देता है तो वह मामाओ किस तरह का बंदा है, जैकिर देने के लिए भी सर्वेंट का यूज करता है, अब जो मामा होती है, यहाँ पर जिनसी को भी टैंक्यू कह देती है, फिर हम देखते हैं अगले सीन में, कि वो पेपर जलाने के लिए यहाँ मिलती के हाउस पर आई होती है वह कहती है कि एक चार मिलिटरी का जो जगह है वह भहाट ही बड़ा है और यहां पर वो सोसती है कि मैं जो कर다овать यहां पर भी वी इती हूं यहां पर बहूत ही अच्छे मेडियसन जो होंगे ग्रो होंगे फिर हम पर उन सबी को ढूड़ने लग जाती है। उन्हें देखकर इन्हें बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। फिर हम देखते हैं उसका जो ध्यान होता है वो एक और जड़ी बुटी पर जाता है। वो कहती है कि यहाँ पर जो है इसे खाकर पोईजन हटा सकते हैं। तब ही वो देखती है कि लिहाकू जो होता है यहीं पर बात कर रहा होता है। तो वो उसके पास आती है कि क्या कुछ हुआ है यहाँ पर उसकी बात का जवाब नहीं देखता है लिहाकू लिहाकू कहता है कि एरे तूम यहां पर कैसे तो यहां पर जो सोचती है माँ माँ किसे नहीं पता है कि मुझे यहां से निकाल दिया गया वैसे यह मेरी बड़ी सिस्टर प hätten के साथ बहुत ही अच्छा है और उससे प्यार करता है यह जो है उसके पास ही गया था वरोट यहां पर उसे पता नहीं है पर इन जो है वह ज़्यादा चार्ज करती है एक एन्वल जो बंदा होता है कोमनर उसकी जो सेलरी होती है वो उसका हाफ ले ले लेती है जो कि साल की सेलरी होती है यानि छे मेने की सेलरी यही रख लेती है फिर यहाँ पर लिखाकू जो होता है वो मिलने के लिए उसक इस बात में बिजी हो तो लिहाकू जो होता है वो कहता है कि बस हम यहाँ पर देखने आए हैं कि यहाँ पर किस तरह का धमाका हुआ है और हम जो है इसका रीजन जानना चाहते हैं इसलिए हम यहाँ पर देखकर सोच रहे हैं कि क्या रियन हो सकता है यहां मामा सोचती है कि रा आग लगने के कारण यह नहीं हो सकता है यहां लगता है बहुत ही बड़ा धमा का हुआ है वैसे लिहाकु जो होता है वो हायर ओफिशल्स में आता है तो वह यहां पर क्या क्यों क्या कर रहा है यहां पर लोवर बंदे क्यों नहीं आए वह कहती है मेरे राजा जो है वह बहु उठा लेती है वह सोचती है कि लगता है यहां पर खाना रखा जाता है फिर वह यहां पर एक पाइप को उठाती है जो कि स्मोकिंग पाइप होता है वो उसको द्यान से देखने लग जाती है इतने में लिहाकू जो होता है पीछे उसके आ जाता है और यहां पर वो जो है उसे चुट कर भागने लग जाती है फिर वो अलग से जाती है बेस्मेंट में जहाँ पर यहाँ फिर से फूड जो है वो स्टोरेज होता है यहाँ लिहाकू जो होता है वो आता है तो वो उससे पूछती है क्या यह सेम तरह का घर है जहाँ पर फूड स्टोर होता है तो वो कहता है कि हां ये स्यम तरह का ही है फिर यहाँ पर वो जो है एक बोरे पर देखने लग जाती है जिसके अंदर आठा रखा होता है वो कहती है मुझे जो है एक ह्थोडी चाहिए और कुछ जो है लकड़ी के फट्ते चाहिए क्योंकि मुझे जो है कुछ ट्राइ करना है तो वो कहता है कि क्या ट्राइ करना है तो वो कहती है कि मुझे एक चोटा सा एक्सपेरिमेंट करना है फिर हम देखते हैं अगले सीन में कि उसे जो है जो चाहिए होता है वो समंगवा देता है यहाँ पर लिहाकू कहता है कि तुम इसमें बहुत ही ज़्यादा अच्छी हो मामा कहती है मैं गरीब घर से पैदा हुई हूँ तो मुझे इन सब चीजों की आदत है मैं बहुत ही अच्छा चा काम कर सकती हूँ फिर हम देखते हैं कि वो आटा उसके अंदर डाल देती है और एक छोटी सी जगा उसने छोड़ रखा होता है और उसमें आग लगाने के लिए यहाँ पर उसके पास एक और जुगाड होता है वो कहती है कि आप सभी लोग दूर हट जाएं क्योंकि यहाँ पर डेंजर हो सकता है हम देखते हैं कि मास्टर लिखाकू जो होता है वो यहाँ से दूर नहीं जाता तो मामा कहती है कि आप यहाँ से दूर जा सकते हैं उसके बालों में फिर हम देखते हैं कि यहां पर जो मामा होती है वो उसके उपर पानी मार देती है ताकि वो जो है थोड़ा सा सांथ हो जाए फिर हम देखते हैं कि यहां पर वो कहता है कि एक इस तरह का एक्सक्लोजिव था वो बताती है कि यह एक आटा है और इस आटे में थोड़ी सी हवा मिल जाए और थोड़ी सी आग मिल जाए तो ये बहुत ही बड़ा ब्लास्ट कर सकता है क्योंकि ये जो है बहुत ही महीम पीसा हुआ है इसलिए ऐसा ये कर सकता है तो मुझे लगता है कि कल रात को कोई बंदा जो होगा यहाँ पर स्टोरेज रूम में आया हो उसने गेट खोला तो हवा जो है उसके अंदर आ गई अब वहां पर आकर वह समोकिंग करना चाहता होगा इसलिए उसने आग जलाई और उसके जलाते ही यहां पर बहुत ही तेज धमाका हो गया इसी वज़ा से यह बलास्ट रात को हुआ था अब तुम्हारा काम यह है कि यहा पर समोकिंग ना करें वियर हाऊस के अंदर जाकर यहां पर वह कहता है ठीक है मैं समझ Gabya इस तरह की चीजों को फिर उसे जो है यहा कर शीक आती है तो मावा कहती है कि तुम जो हो यहा पर जाकर दिखा सकते हो यहां पर वो अपने पापा का एडरस बताती है क्योंकि उसके पापा को यहाँ पर मार्केटिंग करनी नहीं आती है इसलिए वो अपने डैड का एद्रस बता देती है वो सोचती है कि यहाँ पर ये परिन के साथ भी मिलकर फिर अपने डैड को दिखा लेगा फिर हम देखते हैं अगले सीन में वो यहाँ पर ले रही होती है उस फाइब को और सोच रही होती है अगर मैं उसको साइब साफ कर दूँ तो ये दुबारा से अच्छा हो जाएगा और यह इसको मैं जो हूँ अच्छे भाव में बेच सकती हूँ बड़ यहाँ पर मामा सोचती है कि इस तरह का जो है हाई क्वाल्टी का पाइप कोई सा धायर नोकर कैसे यूज़ कर सकता है तभी यहाँ पर सीन चेंज हो जाता है हम एक बंदे को देखते हैं जो खाना खाते वक्त यहाँ पर रो रहा होता है और रोते हुए यहाँ पर वो जो हैकप को नीचे फिक देता है तभी एक बंदा उसे देख रहा होता है अब अगर तुमें यह जानना है कि इसके आगे क्या होने वाला है और तुम जो हो देखते देखते यहाँ तक पहुँच गए हो